सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। स्काई Educare के ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी विद्यार्थियों का मैं तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस कक्षा में हम परिचर्चा करेंगे तर्क शक्ति की, यानी REASONING है, इस पर परिचर्चा करेंगे। तर्क शक्ति REASONING के बेसिकली प्रिय विद्यार्थियों दो पार्ट्स अपन लेके चलते हैं, दो भागों में इसका अपन अध्ययन करते हैं। सबसे पहला पोर्शन जो अपन लेते हैं वो लेते हैं वर्बल REASONING। वर्बल REASONING यानी इसको अपन कह सकते हैं शाब्दिक तर्क शक्ति, शाब्दिक तर्क शक्ति। और सेकंड है वो पार्ट अपन इसका लेके चलते हैं, वो होती है non verbal reasoning. Non verbal reasoning यानी अशाब्दिक तर्क शक्ति, अशाब्दिक तर्क शक्ति। आज की इस कक्षा में अपन बात करेंगे वो शाब्दिक तर्क शक्ति है, इसका अपन एक पॉइंट लेते हैं और उसका अपन अध्ययन करते हैं। अशाब्दिक तर्क शक्ति का मतलब तो आकृतियों वाली जो तर्क शक्ति, आकृतियों वाले जो प्रश्न आते हैं, जैसे जल प्रतिबिंब है, दर्पण प्रतिबिंब है, कागज काटना है, छुपी हुई आकृति खोजना है, वर्गीकरण है, इनका अपन अध्ययन करते हैं। और इसमें अपन शाब्दिक तर्क शक्ति है उसमें अध्ययन करते हैं, जैसे ब्लड रिलेशन है, क्रम परीक्षण है, दिशा और दूरी है, गणितीय संक्रिया है, कथन निष्कर्ष है, ये सारी चीजें अपन अध्ययन करते हैं। वो करते हैं किसमें, वर्बल REASONING में। तो आज की इस कक्षा में अपन टॉपिक लेते हैं REASONING का। टॉपिक का नाम है Ranking Test। Ranking Test है, इसका अपन अध्ययन करेंगे। Ranking Test का मतलब बोले तो क्रम परीक्षण, क्रम परीक्षण है, इसका अपन अध्ययन करेंगे, या पंक्ति परीक्षण भी अपन इसको कह सकते हैं। अब सबसे पहले इसमें परिचर्चा करते हैं कि इस क्रम परीक्षण में अपन किन किन बिंदुओं का अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहला बिंदु जो अपना रहेगा क्रम परीक्षण में वो रहेगा, पहला पॉइंट है वो आपके पास रहेगा कुल व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करना। कुल व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करना पंक्ति है, उसमें सबसे पहले यहां पे कुल व्यक्तियों की संख्या है वो अपन किस प्रकार से फाइंड आउट करेंगे। दूसरा जो कंटेंट है वो अपन लेके चलते हैं इसमें बाईं ओर से या दाईं ओर से स्थान ज्ञात करना, बाईं ओर या दाईं ओर से बाईं ओर या दाईं ओर से स्थान ज्ञात करना। तीसरा बिंदु अपन इसमें लेंगे, वो अध्ययन करेंगे इसमें स्थान परिवर्तन की स्थिति। थर्ड पॉइंट है, वो इसमें अध्ययन करेंगे अपन स्थान परिवर्तन की स्थिति। और चौथा पॉइंट है, वो अपन अध्ययन करेंगे इसमें मध्य के व्यक्तियों की संख्या, मध्य के व्यक्तियों की संख्या। और पांचवा पॉइंट है, वो अपन अध्ययन करेंगे इसमें विविध। सबसे पहले इसमें से एग्जाम में कौन से पार्ट्स में से क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाते हैं, तो वर्तमान पैटर्न को अपन लेके चलते हैं तो अधिकांशतः क्वेश्चन तो आपको पूछा जाता है कुल व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करना है, उससे रिलेटेड पूछ लिया जाता है। और उसके बाद में जो क्वेश्चन आता है मुख्यतः मेनली वो या फिर अपने पास तीसरे पॉइंट में से आएगा, यानी ये दो पॉइंट है वो अपने पास महत्वपूर्ण है, इनमें से क्वेश्चन एग्जामिनर वर्तमान पैटर्न में ज्यादा पूछ रहा है और बाकी अपने को पढ़ने सारे हैं। तो सबसे पहले अपन क्रम का अध्ययन करते हैं, उससे पहले आपको मैं पंक्ति की जानकारी है वो बेसिकली बताता हूं। जैसे ये कोई पंक्ति है, इस पंक्ति में किसी व्यक्ति की सिचुएशन है वो आपको देखनी है। तो सबसे पहली बात, ये कोई रैंक दे रखी है आपको और इस रैंक में आपका स्थान है वो यहां पे, सपोज यहां पे आप बैठे हैं और आपका स्थान निर्धारण करना है। तो सबसे पहले ये देखना होगा कि आपसे आगे कितने व्यक्ति है। जैसे आपसे आगे यहां पे छह व्यक्ति बैठे हैं, कितने व्यक्ति बैठे हैं, छह व्यक्ति बैठे हैं या छह छात्र, यानी मेरे आगे छह छात्र बैठे हैं तो मेरा स्थान है छह प्लस एक कौन सा, सातवां। यहां पे किसी व्यक्ति का स्थान है वो डिटरमाइन कैसे करेंगे, आपका आगे से या पीछे से स्थान निर्धारित करना है तो आपके आगे जितने विद्यार्थी बैठे हैं या व्यक्ति बैठे हैं उसमें कितना प्लस कर देंगे, एक प्लस कर देंगे। और आपका पीछे से स्थान निर्धारित करना है, जैसे ये कोई पंक्ति है, इसमें आप यहां पे बैठे हैं और आपके पीछे 20 विद्यार्थी बैठे हैं तो आपका स्थान हो जाएगा 20 प्लस एक कितना हो जाएगा, 21वां। यानी आपके पीछे 20 विद्यार्थी है तो आपका स्थान कौन सा हो जाएगा, 21वां स्थान है वो अपने पास आ जाएगा। अब इससे रिलेटेड स्थान से, इसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस किस प्रकार से पूछा जाएगा, चलिए विद्यार्थियों सबसे पहले पहले क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। तो क्वेश्चन आपको दिख रहा है, किसी कतार में मेरे आगे 19 छात्र खड़े हैं तो मेरा आगे से स्थान है वो कौन सा होगा। यानी ये कोई कतार है, ये कोई कतार है, इसमें यहां पे आप है और आपके आगे आपके आगे कितने विद्यार्थी खड़े हैं? 19 विद्यार्थी खड़े हैं। तो आपका जो स्थान होगा आगे से 19 विद्यार्थी आपके आगे हैं तो आपका स्थान हो जाएगा 19 प्लस एक, यानी आपका आगे से स्थान होगा वो कौन सा स्थान हो जाएगा? बीसवा स्थान, यानी आपका आगे से स्थान होगा वो कौन सा स्थान हो जाएगा? बीसवा। तो इस क्वेश्चन का आंसर है वो आपके पास आएगा, कौन सा आएगा? बीसवा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन चलते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है वो आप देखिएगा, यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आपको दे रखा है, किसी कतार में मेरे पीछे कितने छात्र खड़े हैं? चौबीस। यानी ये कोई कतार है, इस कतार में यहाँ पे आप हैं और आपके पीछे कितने छात्र खड़े हैं? चौबीस। यानी ये कोई कतार है और उसमें आपके पीछे चौबीस स्टूडेंट्स खड़े हैं, मेरे पीछे चौबीस विद्यार्थी खड़े हैं, तो मेरा पीछे से स्थान हो जाएगा चौबीस प्लस एक। चौबीस प्लस एक करेंगे तो मेरा स्थान है वो कौन सा आ जाएगा? पच्चीसवा। यानी ऑप्शन आपका आना चाहिए, कितना नंबर आना चाहिए? तीन नंबर। यानी यहाँ पे अपन किसी पंक्ति में अपना स्थान निर्धारित करते हैं तो उस केस में यानी आपके आगे या पीछे जितने व्यक्ति खड़े हैं उनमें प्लस एक करते हैं तो आपका आगे से या पीछे से क्या प्राप्त हो जाएगा? स्थान प्राप्त हो जाएगा। चलिए प्यारे विद्यार्थियों, नेक्स्ट अपन बात करते हैं पंक्ति में। ये तो आपके स्थान से संबंधित बात हुई, अगली बात अपन करते हैं तो समझिएगा ध्यान से। नेक्स्ट पंक्ति में यहाँ पे पंक्ति की स्थिति अपन देखते हैं। जैसे ये कोई रैंक है, पंक्ति है, इस पंक्ति में, इस पंक्ति में यहाँ पे आपका स्थान दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे कोई व्यक्ति बैठा है और इसका मुख है वो उत्तर दिशा में है, तो आपका बाईं ओर से स्थान दे रखा है पंक्ति में, और दूसरा आपका दाईं ओर से स्थान दे रखा है, यानी बाईं ओर से या दाईं ओर से स्थान दिया हुआ है। तो सबसे पहले कुल व्यक्तियों की संख्या अपन फाइंड आउट करेंगे तो वो इस प्रकार से आ जाएगी, कुल व्यक्ति बराबर, यहाँ पे कुल व्यक्तियों की संख्या ज्ञात करते हैं तो उस व्यक्ति का बाईं ओर से स्थान, बाईं ओर से स्थान प्लस दाईं ओर से स्थान, बाईं ओर से स्थान प्लस दाईं ओर से स्थान और माइनस अपन कर देंगे, कितना कर देंगे? एक। यहाँ पे कुल व्यक्तियों की संख्या है वो अपने को फाइंड आउट करनी है। तो अपन क्या करते हैं, किसी व्यक्ति का बाईं ओर से स्थान प्लस दाईं ओर से स्थान और माइनस कितना कर देते हैं, एक कर देते हैं। ये अपने पास पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या है वो प्राप्त हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पे कोई वरीयता सूची है, इस वरीयता सूची में आपको ये दे दे कि वरीयता सूची में आपका ऊपर से स्थान दिया हुआ है तथा उसी वरीयता सूची में आपका नीचे से स्थान दिया जाए। यानी किसी वरीयता सूची में यदि आपका ऊपर से स्थान दिया हुआ है और उसी वरीयता सूची में आपका कहां से स्थान दिया हुआ है, नीचे से, तो टोटल व्यक्तियों की संख्या वो अपन फाइंड आउट करेंगे। कुल व्यक्ति है वो आपके पास आ जाएगा ऊपर से स्थान ऊपर से स्थान प्लस नीचे से स्थान, ऊपर से स्थान प्लस नीचे से स्थान और माइनस आपके पास हो जाएगा कितना? एक। यानी कुल व्यक्तियों की संख्या अपन फाइंड आउट करते हैं तो वो कंसेप्ट आपका एक ही पंक्ति में आपका ऊपर और नीचे से स्थान दिया हुआ है तो दोनों स्थानों को जोड़ के माइनस एक करते हैं। माइनस एक क्यों करते हैं? इसका लॉजिक ये है क्योंकि हम एक ही व्यक्ति को हम दोनों तरफ़ से काउंट कर लेते हैं, यानी कितनी बार काउंट कर रहे हैं? दो बार काउंट कर रहे हैं तो अपने पास माइनस एक करते हैं। एक व्यक्ति को हम एक ही बार गिनते हैं, जबकि यहाँ दोनों ओर से स्थान लेते हैं तो बाएँ और दाएँ से दोनों ओर से काउंट हो जाता है। तो इससे संबंधित अपन किस क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं परीक्षाओं में, उनकी परिचर्चा करते हैं। तो समझिए, यहाँ पे क्वेश्चन है वो अपन लेते हैं, समझिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है वो आपको दे दिया कि किसी कतार में मेरा दोनों छोर से ग्यारहवां स्थान है। किसी कतार में मेरा दोनों छोर से कौन सा स्थान है? ग्यारहवां स्थान है। तो कतार में कुल छात्रों की संख्या कितनी होगी? तो समझिएगा, सबसे पहले यहाँ पे ये कोई कतार है। अब इस कतार में आपका दोनों छोर से, यानी बाएँ से और दाएँ से, बाईं ओर तथा दाईं ओर से आपका जो स्थान है वो स्थान आपको दे रखा है। कौन सा स्थान दे रखा है? ग्यारहवां स्थान। बाईं छोर से भी ग्यारहवां स्थान और दाईं छोर से भी कौन सा स्थान है? ग्यारहवां। तो यहाँ पे टोटल व्यक्तियों की संख्या आपको फाइंड आउट करनी है, कुल व्यक्तियों की संख्या फाइंड आउट करनी है। तो कुल व्यक्ति है उनकी संख्या बाईं ओर से स्थान प्लस दाईं ओर से स्थान माइनस एक, ग्यारह प्लस ग्यारह बाईस, और बाईस में से एक घटाएँगे तो टोटल व्यक्तियों की संख्या जो आएगी आपके पास वो कितनी आ जाएगी? 21। कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी आ जाएगी? 21। तो यहाँ पे टोटल व्यक्तियों की संख्या आ जाएगी इस क्वेश्चन के लिए कितनी आ जाएगी? 21। एक बार दोबारा समझिए प्यारे बच्चों, यहाँ पे किसी कतार में मेरा दोनों छोर से ग्यारहवां स्थान है, तो बाईं ओर से भी ग्यारहवां और दाईं ओर से भी ग्यारहवां, कुल व्यक्तियों की संख्या 11 प्लस ग्यारह बाईस माइनस एक करेंगे तो कितना आएगा? 21। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। तो समझिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपको दे देगा, यहाँ पे कह रहा है किसी कतार में, किसी कतार में राम का बाईं ओर से अड़तीसवां तथा दाईं ओर से कौन सा स्थान है? नौवां स्थान है। यहाँ पे समझिएगा, ये कोई कतार है, ये कोई कतार है वो आपको दी हुई है। इस कतार में राम है, उसका स्थान आपको बता रखा है कि राम का बाईं ओर से अड़तीसवां स्थान है। राम का बाईं ओर से कौन सा स्थान है? अड़तीसवां। तथा दाईं ओर से कौन सा स्थान है? नौवां। राम का बाईं ओर से अड़तीसवां तथा दाईं ओर से नौवां स्थान है। तो पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या या कुल छात्रों की संख्या आपके पास कितनी होगी? कुल छात्र हो जाएँगे बाईं ओर से स्थान प्लस दाईं ओर से स्थान माइनस एक। अड़तीस प्लस नौ करेंगे, अड़तीस प्लस नौ होते हैं सैंतालीस, और सैंतालीस में से एक घटाएँगे कुल व्यक्तियों की संख्या आपके पास इस क्वेश्चन के लिए जो आनी चाहिए वो आ जाएगी कितनी? 46। यानी क्या था, बाईं ओर से और दाईं ओर से जो भी स्थान दे रखा है दोनों का योग करेंगे, माइनस एक कर देंगे। अड़तीस और नौ सैंतालीस, सैंतालीस में से एक माइनस करेंगे तो यहाँ पे पंक्ति में कुल छात्रों की संख्या है वो कितनी आ जाएगी? छियालीस आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है उसकी ओर अपन चलते हैं, तो समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपको इस प्रकार से दे रखा है, संदीप का कक्षा में ऊपर से सातवां तथा नीचे से अट्ठाईसवां स्थान है, तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी है? यानी ये कोई कतार आपको दे रखी है जिसमें यहाँ पे संदीप का ऊपर से स्थान है वो सातवां दे रखा है, नीचे से स्थान है वो दे रखा है आपको कौन सा, अट्ठाईसवां स्थान दे रखा है। तो पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या है वो आपके पास आ जाएगी ऊपर से स्थान सात प्लस नीचे से स्थान अट्ठाईस माइनस एक, अट्ठाईस और सात होता है पैंतीस, पैंतीस में से एक घटाएंगे, टोटल व्यक्तियों की संख्या आपके पास आएगी, कुल व्यक्तियों की संख्या वो आपके पास आ जाएगी कितनी, चौंतीस। यानी क्या किया कि एक ही व्यक्ति का ऊपर और नीचे से स्थान दिया हुआ है तो दोनों को जोड़ के कितना माइनस करेंगे, एक माइनस कर देंगे। चलिए प्यारे विद्यार्थियों अगले क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि यदि किसी परीक्षा में राम का ऊपर से सोलहवां और नीचे से कौन सा स्थान है, पंद्रहवां। यानी ये कोई परीक्षा थी और उस परीक्षा के परिणाम में राम का ऊपर से स्थान दे रखा है वो सोलहवां दे रखा है, तो यहाँ पे राम है उसका ऊपर से स्थान है वो तो दे रखा है सोलहवां और नीचे से जो स्थान है वो स्थान आपको दे रखा है, कौन सा स्थान दे रखा है, पंद्रहवां। तो पंक्ति में टोटल व्यक्तियों की संख्या आपको पूछिए, कुल व्यक्ति पूछें तो ऊपर का स्थान 16 प्लस नीचे का स्थान 15 माइनस एक, 16 और 15 करेंगे तो कितना हो जाएगा इकतीस, इकतीस में से एक घटाएंगे, टोटल व्यक्तियों की संख्या आपके पास आनी चाहिए कितनी, 30। तो ऑप्शन कौन सा आ जाएगा, पहला ऑप्शन है वो आ जाएगा। यानी ऊपर और नीचे से स्थान दिया हुआ दोनों को ऐड करेंगे और माइनस कितना कर देंगे, एक कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपन। तो अगला क्वेश्चन है वो आप समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से समझना क्या दे रखा है। अगला क्वेश्चन आपको कह रहा है किसी परीक्षा में संदीप का उत्तीर्ण, यहां पे उत्तीर्ण विद्यार्थियों के बीच में, उत्तीर्ण जो विद्यार्थी है उनके बीच में आपको कह रहा है उत्तीर्ण विद्यार्थियों की सूची में यहां पे सोलहवां और नीचे से ऊपर से सोलहवां स्थान है और नीचे से कौन सा स्थान है, सत्ताईसवां। तो थोड़ा सा आप समझेंगे क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन की स्थिति अपन देखते हैं। तो सबसे पहले यहां पे मैं रैंक बना देता हूं उस क्वेश्चन की। क्वेश्चन आपको इस प्रकार से कहेगा कि ये अपने पास यहां से किसी वरीयता सूची परीक्षा है, उसकी वरीयता सूची में ऊपर से स्थान है वो किसी स्टूडेंट का दिया हुआ है सोलवा और नीचे से कौन सा? सत्ताईसवा। ऊपर से सोलवा स्थान है और नीचे से कौन सा स्थान है? सत्ताईसवा। ये है उनका स्थान है जिसमें वो क्या हुए हैं, छात्र क्या हुए हैं, पास। यानी पास होने वाले छात्रों में ऊपर और नीचे से स्थान है वो आपको दिया हुआ है। तो इसमें अपन कंसेप्ट है वो देखेंगे, समझेंगे आप ध्यान से। यहां पे पास होने वाले कुल विद्यार्थी है उनकी संख्या ऊपर से स्थान 16 प्लस नीचे से 27 माइनस एक, 16 प्लस 27 करेंगे तो सात छह तेरह, दो और एक तीन और एक चार, तैंतालीस माइनस एक, यानी पास होने वाले स्टूडेंट्स है उनकी संख्या आपके पास आ जाएगी, कितनी आ जाएगी, बयालीस आ जाएगी। उसके पश्चात यहां पे आपको कह रहा है स्टूडेंट्स कि यहां इसमें पांच विद्यार्थियों ने परीक्षा नहीं दी, पांच विद्यार्थियों ने परीक्षा नहीं दी और तीन विद्यार्थी हैं वो इस परीक्षा में क्या हो गए, अनुत्तीर्ण। हमें पूछी है कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या, तो कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या लेंगे तो पास वाले विद्यार्थी है वो तो आपके पास हो जाएंगे बयालीस और फेल होने वाले विद्यार्थी है उनकी संख्या आपके पास है तीन और पांच विद्यार्थी ऐसे हैं जो परीक्षा में अब्सेंट रहे, तो अब्सेंट विद्यार्थियों की संख्या आपके पास है पांच। टोटल करेंगे बयालीस प्लस तीन पैंतालीस, पैंतालीस और पांच करेंगे तो टोटल विद्यार्थियों की संख्या उस कक्षा में टोटल स्टूडेंट्स है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, पचास हो जाएगी। चलिए विद्यार्थियों नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चंस है उसके बारे में अपन करते हैं डिस्कशन।